नमस्कार प्रेम मित्रों, मैं आप सभी का एस्ट्रो फ्रेंड विजय तिवारी। वर्ष 2023 जून का मंथ कन्या राशि वालों के लिए कैसा रहेगा? इस मंथ में मेरे मित्र बहुत बड़े ग्रहों का कई सारे ऐसे प्लैनेट्स का परिवर्तन हो रहा, जिसके द्वारा आपके जीवन में क्या परिवर्तन होगा, कैसे परिवर्तन होगा, मैं संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको जरूर बताऊंगा। बात करूं कन्या राशि, जो बुध की राशि है, बुध ग्रहों में राजकुमार है और बुध एक ऐसा प्लेनेट है जो शुभ के साथ शुभ और अशुभ के साथ अशुभ का फल देता है। आपकी पत्रिका से आपके कन्या राशि वालों के नाम से अगर मैं देख पा रहा हूं तो आपके राशि से द्वितीय स्थान पे गोचर बहुत अच्छा, यानी धन और वाणी का भाव आपका काफी मधुर होगा। अगर आपके पैसे कहीं फंसे हुए थे तो इस मंथ में आपको पैसे मिलने के चांस काफी हद तक मुझे दिखाई दे रहे हैं। संघर्ष कम होगा, लेकिन पारिवारिक मतभेद के कारण थोड़े से परिवार में कहीं ना कहीं मुझे मनमुटाव दिखाई दे रहा है। भाइयों के साथ, आपके कुटुंब के साथ थोड़े से आपके संबंध खराब हो सकते हैं। एजुकेशन क्षेत्र की बात करूं तो काफी अच्छा है। कोई नई तैयारी, कोई नई टेक्निक, कोई नए कार्य क्षेत्र में आप इन्वॉल्व हो सकते हैं। कोई कला आप सीखना चाहते थे उसमें आपकी रुचि बनेगी। रोग ऋण शत्रुओं से आपको थोड़ा अभी इस मंथ सावधान रहने की जरूरत है। लाइफ पार्टनर, बिजनेस पार्टनर, पत्नी के साथ अगर आपका दाम्पत्य जीवन अभी तक काफी दिनों से डिस्टर्ब था तो इस मंथ में डिस्टरबेंस मुझे कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। लंबी यात्रा करना चाहते थे या कोई बड़ी डील करने वाले थे, काफी दिन से आप प्लान करते थे, प्लान आपका कैंसिल हो जाता था, नहीं आप सफल हो पाते थे, तो इस मंथ में आप सफलता प्राप्त कर पाएंगे। भाग्य आपका काफी हद तक आपको सपोर्ट करेगा। करियर की बात करूं तो करियर में आपके राशि से एकादश स्थान पे काफी अच्छा मुझे योग दिखाई दे रहा, जिसके कारण करियर में आपके स्थानांतरण का योग, जॉब परिवर्तन का भी योग दिखाई दे रहा है। एक अच्छी जॉब की अगर तलाश करते थे तो इस मंथ में आप प्राप्त कर पाएंगे। लाभ की स्थिति काफी अच्छी है, लेकिन पैसे आपके इस मंथ थोड़ा सा आपका खर्चा होगा। अगर कोर्ट कचहरी का कोई भी आपका मैटर चल रहा था आपके जीवन में तो मुझे सॉर्ट आउट होते हुए दिखाई दे रहा। आप चाहें तो इस मंथ में बैठकर अपने विपक्षी से आप बैठ करके बात करेंगे, समझौता हो सकता है। किसी भी बात विवाद से उलझने का प्रयास इस मंथ में कन्या राशि के जातक खास करके ना करें, बहुत सावधानी की जरूरत है। आपके मन में भी कोई प्रश्न है, कोई सवाल है, मुझे आप संपर्क कर सकते हैं। आप क्या करें, हर बुधवार के दिन गणेश जी का ज्यादा से ज्यादा आप मंत्रों का जाप करें, गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ करें, इससे आपको लाभ मिलेगा। और क्या ना करें, जल्दबाजी को बहुत ज्यादा आप कंट्रोल करने का प्रयास करें। जल्दबाजी आपके जीवन में बहुत सारे ऐसे कार्य को बिगाड़ सकती है, नुकसान करवा सकती है। वाहन इत्यादि भी चलाते हैं, बहुत सावधानी पूर्वक, यानी कोई भी काम करने से पहले आपको दो बार विचार जरूर करना चाहिए। कोई भी प्रश्न है, कोई सवाल है, आप मुझे संपर्क कर सकते हैं, मुझसे बात कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में कन्या राशि वालों के लिए सिर्फ इतना ही। पुनः अन्य राशि के बारे में चर्चा करूंगा, तब तक के लिए नमस्कार, जय सिया राम।